मंगलवार को गणपति बप्पा को विदाई दी गई थी। पंचांग के अनुसार 1 सितंबर को अनंत चतुर्दशी की तिथि थी। इस दिन शुभ मुहूर्त में भगवान गणेश जी की विसर्जन किया गया है। गणेश विसर्जन पंचांग के अनुसार 1 सितंबर को अनंत चतुर्दशी के दिन किया गया। nagpur समेत पूरे देश में अनंत चतुर्दशी के दिन गणेश विसर्जन किया गया। गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणेश जी की घर में श्रद्धा भाव से स्थापित किया गया। 10 दिन तक भगवान गणेश को घर में स्थापित कर उनकी पूजा की जाती है। गणेश जी को उनकी प्रिय चीजों का भोग लगाया जाता है। गणेश चतुर्थी से अनंत चतुर्दशी तक इस पर्व को गणेश महोत्सव के रूप में मनाया जाता है। ग्यारहवें दिन गणपति बाप्पा को विदाई दी जाती है। भक्तों द्वारा बाप्पा को विदा करने से पूर्व विधि पूर्वक पूजा की जाती है। विसर्जन करने से पहले भगवान को मोदक सहित उनकी प्रिय चीजों का भोग लगाया जाता है। अगले वर्ष पुनः घर आने की विनती कर corona संक्रमण चला जाए, ऐसी भावनिक मांग बाप्पा के सामने भक्तों ने रखी। 10 दिनों में भूलवश कोई गलती हो गई हो तो उसके लिए माफी मांगे, सुख समृद्धि और बुद्धि प्रदान करने की प्रार्थना करें, आशीर्वाद स्वरूप रिद्धि और सिद्धि प्रदान करें, ऐसे कामना करनी चाहिए। गणपति को विदा करते समय बहुत कष्ट होता है, लेकिन भक्तों ने कोविड के नियमों का पालन कर नम आंखों से इस साल अपने बापा अगले साल आने का कहकर विदा किया।
गणपति बाप्पा मोरया। मंगल मूर्ति मोरया। अगले बरस तू जल्दी आ।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट INBCN NEWS nagpur.